राजस्थान सरकार्वा पुलिस मुख्याले से मिले निर्देश पर बच्चों को तलाश करने वाले अभियान खुशी चार अभियान की आज शुरुआत हुई है, यह अभियान आगामी 31 अगस्त तक चलाया जाएगा। इस दोरान सभी विभागों में अधिकारी भी शामिल होंगे और सामाजिक संस्थाओं के साथ मिलकर इस तरह से अभियान को सफल बनाते हुए एक वर्ष से बारा वर्ष तक के बच्चों को तलाश किया जा सके। इसे लेकर चर्चा की गई, मदार स्थित दीक्षा समाज सेवी संस्था में कार्यक्रम आयोजित किया गया जहां पुलिस विभाग के साथ ही सीड़िबल उसी चायल्ड लाइन और विभिन सामाजिक संगठन मौजूद रहे। जिन्हें निर्देशित भी किया गया कि वो बालकों की तलाश में विभाग का सहयोग करें और ऐसे बालकों की जानकारी मिलने पर संबंधित विभाग को सूचित करते हुए उन्हें अपने घर तक पहुँचने में मदद करें। पुलिस मुख्याले द्वारा हर्वर्स चलाया जाने वालकों की तलाश के लिए जो खुशी नमक अभियान चलाया जाता है। तो उसके लिए यह अभियान चलेगा और पिछले बार भी जो अभियान चला था उसमें हमारा अजमेर जीला रास्तान बार में सबसे अधिक गुमशुदा बालकों को तलाश करके उसके पैरेंट्स के मुख चेहरे पर खुशी लाए थे यह अभियान सफल रहा था। अभी भी यह जो अभियान है इसमें एक आज समन्वें बीटी की है जिसमें बालकल्यान समेथी चाहिल लाइन वाले सीड़ूसी ताकि एक बार सब रिफ्रेश हो जाएं और जब भी बालक मिलता है तो इन सब की आपस में समन्वें की जुरूत पड़ती है इसको लेकर के ए आई जित भी जारी है जिसमें हमारे एडीजे साहब भी आमपालजी साहब और सीड़ूसी के अंजली में सभी यहां पर आए हैं और एंजियो दिशा इसके आउजन करता रहा है हमें सांस ने अच्छी भूमीता रही है इनके साने देजी के साथ में प्रोग्रामाद कर रहे अज के दिशा संस्ता में कॉडिनेशन मीटिंग रखी गई है और इसमें सभी थाने की जो अधिकारी है वो यहां पर आये हैं और यह अगस्त महीनय पूरा जो है गुमशुदा बच्चों की तलाश के लिए एक उपेशन चलाया जा रहा है खुशी जो पार्ट फोर्थ है और इसमें बारा साल से जो भी छोटे बच्चे हैं जो गुम हो गए है या उनके साथ कुछ गलत हुआ है विशेश अभ्यान चलाया गया इसमें इन सभी बच्चों को रेस्क्यू किया जाएगा और उन्हें अपने परीजनों से मिलाने की कोशिश की जाएगा आज इसमें क